Tools Info 1232 के सभी वीवर्स का हम तहे दिल से स्वागत करते हैं दोस्तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Inco Company का एक बैंड सो जो 350 Watt का है Industrial Purpose के लिए ये Professional यूज किया जा सकता है दोस्तो इसकी Specification आपको बता दू मैं Rated Voltage है 220-240, 50 Hz पर और Power Input 350 Watt है ब्लेट स्पीड 11.6 मीटर पर सेकंड है इसकी पर सेकंड है और Max Cutting Depth है इसकी 80 mm Max Cutting Width है इसकी 230 mm 9 inch और Table So का जो बेज है वो दोस्तो 300 mm x 300 mm यानि 12-12 inch यानि एक स्क्वेर फिट का बना हुआ है अब यह बहुत ही बढ़िया और अच्छी सेफटी दी हुई है इसमें मेकैनिजम इसका क्या है इस मशीन को पुरा खोल के भी हम बता देंगे हलो दोस्तो स्वागत है आपका हमार यूट्यूब चैनल टूल इन्फो वन टू थरी टू पर तो जैसे कि आप जानते हैं हम आपके लिए रोजाना डेली बेस पे अच्छे से अच्छे वीडियो इन्फोमेटिक वीडियो आपके लेके आते हैं तो आज भी हम ऐसे ही आपके लिए एक इंको कंपनी का बेंड सो लेके आये हैं और इसका पूरा डीटेल और डेमो के साथ और डीटेल रीविव आपको बताएंगे हम और यह कैसे काम करता है और कहां कहां से इसका क्या क्या फिटिंग रहता है वो सारी डीटेल हम आपको इस वीडियो में बताएंगे तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं हमारे सभी वीवर्स को गुजारिस करना चाहूंगा कि हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और वीडियो को अंतक देखें और हमारे अगर आपको कोई भी प्रोड़क रिलेटेड जो आप खरीदना चाहते ऐसा कोई प्रोड़क हो आपके सहन में तो वह हमें कमेंट के माधियम से आप बता सकते हैं उस प्रोड़क का हम अन्बॉक्सिंग और रिव्यू करने की कोशिश करेंगे ठीके चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज का हमारा जो वीडियो है ये वीडियो एक बैंड सो है जो 350 वाट की इसकी मोटर की कैपेसिटी है इंडस्ट्रियल यूज के अंदर यह काम लगता है इंको कमपनी का इसके पहले भी हम लोगों इंको कमपनी के बहुत से प्रोड़क लेıt के आज चुके हैं और बहुत ही बढ़िया इसका रिजअल्ट है और कोई भी गेरस्टों प्रोड़क के अंदर और इसके जो power है 350W का है और blade की जो speed है वो 11 minute per second की इसकी speed है और maximum cutting deep है 80 mm का और ये जो maximum cutting इसकी wideness है वो 230 mm की इसकी wideness है और जो इसका aluminum का जो table है वो 300 by 300 mm मतलब 12 by 12 का ये इसका 1 foot का table है तो box के उपर बस इतनी जानका रही है इसका जो net weight है वो 18 kg का ये पूरा machine है और जैसे कि आप देख रहे हैं कि हमने इसको हमारे table पर रखा हुआ है इसका मतलब आप ये machine कहीं पर भी लेके जा सकते हैं अपना जहां पर आपकी काम की side हो जहां पर भी आप काम करते हो वहां पर आप इसको लेके जा सकते हैं और बहुत ही बढ़िया और बहुत ही capable और काम में उपियोगी वाला machine है ये carpenter और जो light fitting का काम करते हो या जो carpentry का काम करते हो ये सब के लिए उपियोगी है बहुत ही बढ़िया बैंड सो है अब machine की detail के अंदर हम आपको थोड़ी सी इसकी detail और basic चीज आपको बता देते है एक जो इसका wire है single phase using वाला wire है ये 2 meter लंबा wire है देख लीजे आप wire box की quality भी बढ़िया है और यहां पर इसकी on-off की switch है off की switch है वो थोड़ी बाहर से दी हुई है इसका मतलब कभी भी आप जल्दी से कुछ problem हो वो emergency हो तो आप जल्दी से इसको बंद करना चाहिए तो तुरंती बंद कर दे और जो चालू करने की switch है on की switch है वो पूरी cover कुई है इसकी वज़ा यह है कि कोई गलती से भी अगर किस sensor वाला machine है यह machine के अंदर अगर कोई भी part machine का खुला हुआ होगा तो यह machine वर्क नहीं करेगा यह इसकी machine की safety purpose के अंदर आता है अगर इसके अंदर यह उपर वाला धकन या नीचे वाला धकन या कोई भी इसका जो movable part है वो अगर खुला हुआ होगा तो यह machine operate नहीं करेगा आपको उसको बंद करके ही उसको और सारे सेंसर उसको जब यस करेंगे तभी ये मशीन चालू होगा फुली आटोमेटिक मशीन है और इसके अंदर अब मैं उपर का जो इसका बॉक्स है वो खोल के बता दे तो आपको मशीन के अंदर क्या-क्या है और एक नीचे का भी इसका बॉक्स है अभी पहले में अंदर का मेकेनिजम आपको बता दूँ फिर मैं आपको टेबल का मेकेनिजम बता दूँगा फिटिंग करने के लिए अभी यहाँ पर नीचे रबर की ग्रिप दी हुई है देख लीजे आप अगर आप कहीं पर इसको फिक्स करना चाहते है अगर आपको पार टेबल का आप अरेंजमेंट करते है और इसको फिक्स करना चाहते है तो तो आप फिर इसको खोलके डारेक बोल्ल भी लगा सकते हैं रबर रखे मगर आप इसको अगर मुवेबल रखते हैं तो यह जराक भी हिलेगा नहीं अपनी जगा पे से क्योंकि इसके नीचे कंप्लिट रबर लगे हुए नीचे का कंपार्टमेंट खोलते हैं एक बड़ा सा चक्का है और इस तरफ भी बड़ा पूली है और रबर का बेल्ड दिया हुआ है रबर कॉलेटी का है बंगर डील नीचे का बहुत ही बढ़िया है और कितनी आसानी से में हाथ से इसको गुमा रहा हूं और पूरा ऊपर का हिस्सा भी है घूम रहा है और यह डबल डबल बेरिंग वाला यह पूरा है इसके अंदर अंदर भी bearing है और बाहर भी bearing है तो यह double bearing के अंदर यह machine काम करता है देख रहे है आप यह उपर वाला जो चक्का है इसकी बाहर की तरफ की bearing देख रहे है और इसके अंदर और एक bearing भी है जो अंदर की तरफ है पीछे की तरफ है जो आपको अभी दिखाई नहीं उस हिसाब से ये maintenance में बहुत ही कम आपको problem देगा और बहुत ही अच्छे से ये काम करेगा और एकदम freely घुमेगा ये देख लिजा बहुत ही freely घुमेगा पहले ये motor से ये वाला fry wheel घुमता है और ये पट्टे की मदद से ये पूरा चक्का घुमता है और यहां से देख पा रह हम इसकी टेबल वगेरा की बात कर लेते हैं तो ये जो टेबल के पास main जो इसकी असेसरी है ये आपका एंगल सेट करने के लिए है कि आप कोई भी लकडा वगेर आप इसको एंगल सेट कर सकते हैं यहां पर ये भी पूरा मुवबल है आपको अगर सीधा 90 एंगल का कोई ल अब क्या है कि मुझे इसको काटना है मैं आपका कर भी बताऊंगा मैं आपको अभी रिच की बता दे रहा हूं अगर मुझे इसको अंदर तक लेके जाना है देख लीजिया अगर मुझे यहां पर mostre को सेट करने पड़ेगा पहले नापकर तो अगर में इसको काटूंगा तो वहीं पर जाके ये रुख जाएगा, ये इसका काम है, और अगर मुझे उस तरफ का भी मार्जिंग करना है, तो उस तरफ की मार्जिंग के लिए यहाँ पर पूरा अलुमिनियम का सिस्टम दिया हुआ है, देख सकते हैं, ये पूरा ऐसे ऐसे करके घुमेगा, आपको पूमाना चाहते हैं, तो वह आराम से कट जाएगा, नीचे के हिस्से में अगर हम देखेंगे, तो इसके जो नीचे का हिस्सा है, उसके अंदर टेबल है, देख लीजे आप, ये टेबल भी पूरा एंगल पर सेट होता है, मैं आपको एक बार बता दूँ, यहाँ से मैं इस इसको लॉक कर देता हूं, और लॉक करके मैं आपको एक बर बता देता हूं कि यह सीधा जब मैं इसको रखूंगा ऐसे, तो यह 45 डिग्री पे अभी यह लकड़े को काटेगा, देख लीजे, पूरा तिर्शा ही है, मैं आपको एक लकड़ा भी काट के बताऊंगा, देख अभी मैं इसको पहले जो था, जीरो डिग्री पे वह मैं इसको कर देता हूं, तो आपको फिर बता दूंगा, उसके बाद आपको आइडिया जाएगा, और इसको जो एंगल चेंज करना वह बहुत ही आसान है, आपको नापना करना कुछ भी नहीं है, आपको सिफ यहाँ प पूरा दिया हुआ है, अब मैं जो आप इसको बता रहा हूं, कि आप पहले यहाँ पर बता दीजिए, यह जो चक्का है, अभी में अगर हमारे व्यूवर्स को पता चल जाए कि यह जो सो है, सो ब्लेड बोलते है जिसको, यह ब्लेड आपकी सर्क्यूलर वन पीस ब्लेड है यह आपकी अलग अलग ब्लेड नहीं है, तो यह पूरी की पूरी ब्लेड इसके अंदर घूमती है, और अगर आपको मेंटेरंस के लिए या मशीन की सापसफाई के लिए अगर आपको यह सो को खोलना है, और अगर आपको नहीं सो डालना है, तो यहाँ से यह जो आपका द इसका खुल जाएगा, देख लीजे, यह उपर का खुल चुका है, पूरा जो कवर है, प्लास्टिक का फाइबर का मोटा सा कवर दिया हुआ है, अभी भी यह सो टाइट है, अब इसको मेरे को अगर सो को निकालनी है, तो यहां पर पीछे एक लीवर दिया हुआ है, यह लीव हाथ मेरे आजाएगी, और यह सो पूरी मेने निकाल दी है, यह देख लीजे आप, सो मेने पूरी निकाल दी है, ऐसी यहां से में इसको निकाल दूँगा, तो यह यहां से भी आरम से निकल जाएगी, देख लीजे, यहां पर भी इस तरीके की यहां पर मेकेनिजम दियो कोई प्रॉब्लम नी आएगी कोई दिक्कत नी आएगी आपको मेंटेनस में भी बहुत आसान इसका मेंटेनस है हमारे जो सुथार का काम करने वाले या जो हमारे जो लाइट का बॉड का कटिंग का काम करने वाले उन लोग के लिए बहुत ही बढ़िया चीज है हमारे हमको क् अपनी लाइट के बॉर्ड के अंदर घीसी बनाने के लिए अपने प्रोड़क्त को वेटिंग में रखना पड़ता है अभी मेरे पास काम ज्यादा है तो अगर आपने मशीन खरीद लिया हुए तो आपको कोई दिक्कत वाली बात नहीं आप अपने हाथ से काट सकते और मैंने पीछे का यह जो आ है वह ने लूज कर दिया अब मैं इसको वापस से टाइट कर देता हूं मैंने छोड़ दिया इसकी जगह पे अगर मुझे इसको टैइंशन टाइट करना है तो मुझे क्या करना है इसको उपर नीचे करूंगा डिला फिटिंग करूंगा अभी अंदर की तरब भी है, मेकेनिजम बहुत ही बढ़िया है, यहां पर भी बेरिंग दी हुई है, एक बार यहां पर बता दीजे यह रहा है, अंदर भी यह जब चलेगा, तो यहां पर भी अंदर भी बेरिंग दी हुई है, तो यह अगर आप इसको प्रेशर देंगे ऐसे करके, तो यह 100 है 100 यह उतर नहीं जाएगी अपनी जगा पे से कोई वीवर्स अगर हमारे को पूछेंगे के अगर हम ताकत लगाएंगे तो यह उतर तो न जाए तो यह उतरेगी नहीं इसके पीछे भी यहां पर बेरिंग दी हुई है वह बेरिंग पे इसका पूरा लोड आ अब भी में इसको चालू करूँगा यह चालू नहीं हो रहा है देख लीजिए डट्टा चालू है स्वीच चालू यह चालू नहीं हो रहा है अब जैसे ही में इसको फिटिंग करूँगा यह चालू हो जाएगा जब भी में ओन करूँगा तो इसको पूरा बंद करना होग यहाँ पर भी लिखा हुआ है कि आपके हाथों का यह जो ब्लेड के कॉंटेक्क में हाथ बिल्कुल ना आए उसका आपको बहुत द्याद रखना है क्योंकि बहुत ही शार्थ ब्लेड है इसका मेंटेरंस बहुत ही आसान है इंको कंपनी का है ब्रांडेड है यह और अगर दूसरे कारीगरों के वहाँ होता है मगर उसमें क्या प्रोब्लम है हाँ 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 देखो हमारी एक गलती हो गए थी जैसे मैंने आपको सेंसर का बताया था तो यह जो ढकन है ढकन यह प्लास्टिक का ढकन मैंने फिटिंग ही नहीं किया था अंदर की तरफ मैंने लगाया नहीं था इसको उसके लिए यह सीरीज कंप्लीट नहीं हो रही थी है अब मैं इसको वापस खोलूंगा मेरी गलती हो गई अब मैं जैसे इसको बन करूंगा और यह ढकन को भी मेरेको बन करना पड़ेगा पड़ेगा बहुत कोशिश के बाद पता चला कि इसका सेंसर कहां पर है तो अभी तक यह चालू ही नहीं हो रहा था हमने बहुत कोशिश की यह डब्बे को तकरीबन तीन से चार मर्थबा खोला धकन को फिर पता चला इसका सेंसर उपर दिया हुआ है देख लिजे आप बहुत ही और टाइट होगा तभी यह काम आगे करेगा देख लिजे और यह इसका सेंसर नीचे वाले डखन का सेंसर यहां पर दिया हुआ है अगर आपके यह डखन के अंदर एक भी डखन लूज होगा तो यह मशीन को आउन नहीं करेगा अन होने के यह डखन टाइट होने के बाद पके सेंसर को यह करेगा तब यह मशीन चालू होगा अब मैं आपको एक बार इसको चालू करके बता देता हूं मैं चालू हो चुका है देख लीजिया अब क्या करना है हमें हमको इसको कटिंग करना है कटिंग करने के लिए एक लखडा ले लिया मैंने जैसे आपको पहले बताया था एक इंच का लखडा है हाथ थोड़ा बचा के आपको काम करना है करणा पादा टाक कर दाना है कि अन्याभी याभी आपको कि आपको काम की आपको कटिंग के निया ने आपको एक बार एक पीस काट के बता देता हूं आपको कि अघूम भचा एकसम पीस क्याख़ कोमा्टा-गया हूं isen से जब 48,8 कि एकक शीस कि भंड़ हुआ है अजर से उता हैं अगर आपको कोई लंबी वाली चीज काटनी हो तो आपको क्या करना पड़ेगा इसके अंदर आपको वो जो हमारी जो हैंड सो होती है उससे ही आपको काटना पड़ेगा मेकेनिकल सो होती है मगर यह क्या है कि छोटी मोटी चीज तो आपको कार्विंग का काम हो या आपका मॉल्डिंग का काम हो वो यह बहुत ही आसानी से काट देगा एक बार मैं आपको यह वाला पटिया भी काट के बता देता हूं मैं अगर तो दोस्तों यह हमारा इंको कंपनी का बैंड सो और देख सकते आप कितना बारी किसने काम किया हुआ है छोटे चोटे तुकड़े कर दिये राउंड शेप में भी तुकड़े किये इसने और बहुती स्मूध तरीके से इसने काटा है देख लीजे वो जो आरी से और कटर से काटने के बाद जो भूका निकलता है जो लखड़ा खराब हो जाता है वो भी इसके अंदर बिल्कुल भी खराब नहीं हुआ है क्योंके बैंड सोय एकदम सीधी चलती है तो उम्मित करता हूं कि आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आये तो लाइक क करें शेर करें वीडियो को अंतक देखें और हमारे आने वाले वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू धन्यवाद